चलिए विदाउट लेट किए हुए हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सर अभी तक क्या कर लिया हमने क्लास के अंदर? क्लास के अंदर capital gain कर रहे थे हम स्टार्ट, एक क्लास हो चुकी है, आज है इसकी सेकंड क्लास। जो जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं, मैं अगेन कहूँगा वो पहले आप बेसिक कॉन्सेप्ट वाली क्लास कर लीजिए। काफी बच्चों का कहना था सर ओल्ड रिज्यूम और न्यू रिज्यूम अलग से फोल्डर बना के डाल दिया है, वैसे तो सैलरी के अंदर डाला था, फिर से अलग से बना के डाल दिया है ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो इसके बाद आ, बच्चे कह रहे हैं यस सर ये अपोजिट है, शायद अपोजिट आप एक बार भेज दीजिएगा, देख लेंगे अपोजिट क्या कह रहे हैं, मुझे Whats APP कर दीजिएगा जो नंबर दे रखा है, फिर देख लेंगे हम, ठीक है ना। हम स्टार्ट कर देते हैं फटाफट से। चलिए सर अभी तक क्या क्या देखा हमने, फटाफट रिवाइज करते हैं। सर हमने देखा capital gain. Capital gain क्या होता है, किसी भी एसेट्स के ऊपर आपका जो प्रॉफिट होगा उसे बोलेंगे हम capital gain. सर डेफिनेशन के हिसाब से अब हमें समझना होगा कि एसेट्स क्या होता है। डेफिनेशन कहता है किसी भी तरीके के प्रॉपर्टी को हम एसेट्स कहेंगे, लेकिन फिर डेफिनेशन ने और एक्सप्लेन किया, हो सकता है मूवेबल और इमूवेबल। इमूवेबल है तो कोई भी है वो सारा का सारा कैपिटल एसेट्स होगा, लेकिन मूवेबल है तो उसके अंदर अगर पर्सनल है तो कैपिटल एसेट्स नहीं है, और अगर आपका बिजनेस पर्पस के लिए है तो कैपिटल एसेट्स है। अब पर्सनल के भी कुछ एक्सेप्शन है कि चार से पांच चीजों को छोड़कर बाकी सारे कैपिटल एसेट्स नहीं माने जाएंगे। जैसे कि क्या था हमारा painting, sculpture, drawing, archaeological collection था आपका, और ज्वेलरी था आपका, ये सारी चीजों को हमने देखा था। जो कि इसके बाद था सर ट्रांसफर। ट्रांसफर कुछ not regard as a transfer, theory point of view से बहुत बेटर है, आपको पता होना चाहिए। Exam question point of view से इतना रेलिवेंसी नहीं रहता इसका। सर इसके बाद मैंने बताया था सिंपली रहे कि आप किसी को सामान देते हैं और आपका माना जाएगा स्टॉक इन ट्रेड अगर होगा उसे बेचेंगे कन्वर्जन करके तो भी माना जाएगा। अब आगे देखते हैं, आगे हमने क्या देखा था सर, आगे देखा था हमने कैपिटल एसेट्स का, जो कि मैंने अभी बताया मूवेबल इमूवेबल। कुछ पॉइंट्स है कि कैपिटल एसेट्स में stock in trade, rural agriculture, आपका बॉन्ड, ये सभी इंक्लूड नहीं होने वाला। Sir type of capital assets long term हो सकता है, शॉर्ट टर्म हो सकता है, यानी सर चौबीस महीने से ऊपर हुआ लैंड एंड बिल्डिंग तो लॉन्ग टर्म, शेयर्स अगर आपका बारह महीने से ऊपर हुआ तो लॉन्ग टर्म, अदर छत्तीस महीने, तीन ही कैटेगरी था जिसके अंदर मैंने डिफाइन कर दिया।
अगर 12 महीने से कम है, ये लेस देन है, short term capital assets if less than या इक्वल टू मान लो, अगर लेस देन इक्वल टू हुआ तो ये माना जाएगा शॉर्ट टर्म, इससे ऊपर जितना भी हुआ वो सारा माना जाएगा लॉन्ग टर्म। अब इसके बाद की कहानी हम आगे करेंगे। अब आ जाएंगे हम सवाल पे, कौन से सवाल पे सर? अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन पे, प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे जो हम न्यूमेरिकल करेंगे। <laughs> तो type of assets, type of assets, yes, जो मैंने अभी बच्चे शायद कंफ्यूज हो गए, जो मैंने इधर वाला बताया था वो शॉर्ट टर्म था क्योंकि वो 12 महीने से कम था। कोई बात नहीं, आप मुझे भेज दीजिएगा, मैं दोबारा रिकॉल करके उसे समझा दूंगा। अब कैलकुलेशन की बात करते हैं। <laughs> capital gain ना जब निकाला जा रहा था तब सबसे बड़ी समस्या क्या हुई, आप समझना एक बार। समस्या ये हुई, एक व्यक्ति ने, एक पर्सन ने घर खरीदा सर, और घर खरीदा 1 लाख रुपए का, और ये खरीदा मान लेते हैं दो हजार, टू थाउजेंड में खरीदा इसने 1 लाख का। अब इस घर को बेचा इसने 50 लाख का। तो उनका कहना था सर जिस दिन हमने 1 लाख रुपए लगाया था उस दिन 1 लाख रुपए की वैल्यू बहुत ज्यादा थी। आप ऐसा नहीं कह सकते कि 49 लाख का प्रॉफिट कमाया है सर। पहले इस 2020 में 1 लाख रुपए की वैल्यू को आज की डेट पे लेके आओ, फिर कंपेयर करो ना, बराबरी में कंपैरिजन होगा ना। पहले 1 लाख में मैं 10 तोला सोना खरीद लेता, ज्यादा ही खरीदता दो हजार, 2000 में, तो आज 1 लाख में 2 तोला सोना आता है। तो कंपैरिजन तो आप करो ना कि पहले जो हमारा 1 लाख की वैल्यू, 1 लाख रुपए में बड़े सारे सामान खरीदे जाते थे, लेकिन आज की डेट पे उस 1 लाख के सामान, लेकिन आप समझ लो जैसे पहले 1 लाख रुपए में 10 तोला यानी 100 ग्राम गोल्ड खरीद सकते थे, लेकिन आज कितना खरीद पा रहे हो 1 लाख में? तो, और इसी को खरीदने में कितना लग जाएगा अब? 5 लाख। यानी मैं सिंप्लिसिटी से बात करूं, जो पहले 1 लाख रुपए खर्चे थे आज की डेट पे उसकी वैल्यू कितनी है? 5 लाख में वो सामान खरीद पाऊंगा। तो कंपैरिजन ऐसे करो ना, 5 और 50 में बेचा है तो आप मेरी कितने बताओ, 45 का प्रॉफिट या लॉस बताओ। गवर्नमेंट ने बोला बात तो ठीक है, ऐसा होना भी चाहिए, क्योंकि बहुत लोगों ने तो 50-50 एक एक रुपए में भी मकान खरीदे हुए हैं।
खरीदे हुए बहुत पुराने जो हैं, और आज बहुत करोड़ों की प्रॉपर्टी है वो। तो गवर्नमेंट ने बोला एक काम करते हैं हम, हम आपके ये वाले जो एक लाख रुपए हैं ना उसको कन्वर्ट करने का तरीका बताएंगे। आप जिस दिन बेच रहे हैं उस दिन इसको कन्वर्ट कर दीजिएगा। इस कन्वर्ट करने के लिए एक टेबल हम आपको देंगे जिसको बोला गया इन्फ्लेशन रेट, जिसको बोला गया इंडेक्सेशन। आप इसको इंडेक्सेशन करके कर लीजिएगा। तो हम क्या करेंगे, capital gain निकालने के लिए सबसे पहले इस एक लाख रुपए को अगर हम बेच रहे हैं 2022 में, तो सबसे पहले इस एक लाख रुपए को कन्वर्ट करके लेके आएंगे 2022 में, फिर बेचेंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने बोला भाई देखो ये चेंजेस बदलाव जो है, इट इज ट्रू कि ये बदलाव हुए हैं, लेकिन ये भी सच्चाई है कि साल छह महीने में ये बदलाव इतना मेजर नहीं हो सकता। अगर आप बोलते हो सर कि एक साल के अंदर मुझे इंडेक्सेशन अलाउड कर दो तो नहीं देंगे हम। एक साल में कितना वेरिएशन होगा? मैं तो देख रहा हूं दो साल से सोने का भाव वही पचास हजार रुपए तोला चल रहा है, तो एक से दो साल में बदलाव नहीं है। तो बोला जो लॉन्ग टर्म एसेट्स होगा ना उसी को हम रुपए को कन्वर्ट करने की परमिशन देंगे। इसलिए एसेट्स को दो कैटेगरी में बांटा गया, एक बांटा गया शॉर्ट टर्म और एक बांटा गया तो लॉन्ग टर्म वाले को कन्वर्जन अलाउड है और शॉर्ट टर्म वाले को कन्वर्जन अलाउड। अगर आपका ये एसेट्स खरीदा होता सपोज करो 2021 में, तो सर 2021 में एक का खरीदा फिर 50 का आपने अगर बेच भी दिया है तो सीधा सीधा उनचास लाख रुपए आपके लिए क्या माना जाएगा, प्रॉफिट माना जाएगा। यानी सर capital gain अब दो निकल सकते हैं, एक लॉन्ग टर्म के हिसाब से निकल सकता है और एक शॉर्ट टर्म के हिसाब से निकल सकता है। एक लॉन्ग टर्म के हिसाब से निकल सकता है और एक शॉर्ट टर्म के हिसाब से निकाला जा सकता है capital gain. चलिए आइए देखते हैं कि सर लॉन्ग टर्म के हिसाब से हम कैसे निकालेंगे और शॉर्ट टर्म के हिसाब से कैसे निकालेंगे। सबसे पहले तो आपके मन में एक पॉइंट आ रहा होगा, सर आप मुझे बता दो इसको कन्वर्ट करने का तरीका, कैसे कन्वर्ट किया जाए। इसको कन्वर्ट करने का तरीका होता है, और जितने का हम खरीदते हैं ना, ये मैं दोबारा, ये थोड़ा सा बहुत ज्यादा मैसअप हो गया, मैं दोबारा ले लेता हूं। चलिए कुछ बेसिक बातें समझ लीजिए, चैप्टर बड़ा आसान है। ये ये घर खरीदा मैंने पांच लाख रुपए का। सर कब खरीदा पांच लाख रुपए का? 2010 में खरीदा। इस घर को मैंने बेच दिया आठ लाख रु-, आ, आठ लाख कम बोल दिया मैंने, अस्सी लाख रुपए का। कब बेचा? 2022 में। और ये ज्यादा लिख दिया मैंने, इतने तो ईयर भी नहीं है, 2020, 10 था ना, तो सर बेचा कितने का? 80 लाख रुपए का। तो अगर हम इसमें से सीधा 30 लाख रुपए बोल दें capital gain है तो सर ये गलत है, पहले आपको ये रुपए कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सर कब कन्वर्ट करना पड़ेगा? आप पहले देखिए जो ये घर है क्या लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है। तो लॉन्ग टर्म की डेफिनेशन कहता है 24 महीने से अगर ऊपर हो जाए तो उसे क्या कहेंगे? लॉन्ग टर्म। यानी ये लॉन्ग टर्म है तो हमें क्या परमिशन है इसको कन्वर्ट करने का? और सर इस वाले वर्ड को जितने का खरीदते हैं एक लॉ के लैंग्वेज में income tax के अंदर बोला जाएगा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, इसको बोलेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। और इसका मैं बड़ा छोटा सा नाम रख देता हूं COA, इसको क्या बोला जाएगा? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। तो सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को हमेशा कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट करने को बोला जाता है, इसको कर दो इंडेक्सेशन, इंडेक्स्ड कर दो या इंडेक्सेशन, आप इसको कर दो इंडेक्स्ड। सर इंडेक्स का मतलब क्या होगा कि आपने अपने कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन की वैल्यू को आज के दिन पे कन्वर्ट कर दिया। इंडेक्सेशन करने का तरीका क्या होता है? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इनटू में, इनटू में जिस साल सेल किया जाएगा उस साल का इंडेक्सेशन डिवाइडेड बाय जिस साल परचेज किया गया उस साल का इंडेक्सेशन। सर ये इंडेक्सेशन, इंडेक्सेशन कहां मिलेगा? आपकी किताब में भी गिवन है और ये हर जगह अवेलेबल मिलता है और ये फिक्स रहता है, इसका कोई तरीका नहीं, कोई शॉर्टकट नहीं। आपको एग्जाम में वैसे देगा, ये हमेशा क्वेश्चन में लिखा हुआ होगा। तो जैसे कि मान लेते हैं 2001 के अंदर 100 होता है, फिर इसी तरीके से 317, 400, तो वो इंडेक्सेशन आपकी किताब में भी है। 10 ईयर में पहले नहीं हुआ करता था, मैंने इस बार डलवा दिया है। जितने बच्चों के पास 10 ईयर होगा उनके पास भी होगा। आप कहीं भी ढूंढेंगे ना इंडेक्सेशन तो आपको मिलेगा, चाहे आप गूगल कर लीजिए, कहीं भी कर लीजिए। बाकी मैं लिस्ट पीडीएफ में अपलोड कर दूंगा। अभी फिलहाल मैंने इंडेक्सेशन यहाँ पे लिखा नहीं है, तो नहीं लिखा है तो सर इसका मतलब मैं आपको दिखा दूंगा कि इंडेक्सेशन कहाँ है। चलिए इंडेक्सेशन एक बार देख लेते हैं, इंटरनेट पे ही सर्च कर लेते हैं सर इंडेक्सेशन क्या होता है। यहां पे डाल लेते हैं कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन। देखिए पहले ही आ गया कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन। तो सर ये लिस्ट आ गई, क्या लिस्ट आ गई देखिए, ये सारी लिस्ट आ गई, आपको दिख रहा होगा।
आपका 2000, अगर इधर विजुअल नहीं है sir, P sixty is ten year. अच्छा पेज में बता रहे हैं बच्चे पी सिक्सटी, बस मैं ये बताना चाहता हूं सर ये है, ऐसा नहीं है कि ये मतलब आपको कहीं भी मिल सकता है, तो परेशान ना हो, आप गूगल भी कर सकते हैं। और गूगल क्या करेंगे, मैं दे ही देता हूं अभी, अभी दे देते हैं। चलिए ये साइज छोटा नहीं हो रहा, बताओ कहाँ खुला है ये भी, जहां से कुछ कर ही नहीं सकते, बस समझाना है, चलो कोई नहीं, यही तो लेना है। ये लीजिए, कहां तक आ गया था, यहां तक। एक बार निकालना भी तो बता दे, सिर्फ इसलिए मेहनत कर रहा हूं और कोई बात नहीं है। चलिए सर, सर ये आ गया इंडेक्सेशन। मैंने कहा इसका इंडेक्सेशन करिए तो देखिए सीखिएगा। देखो कुछ बच्चों को जो रेगुलर कॉलेज में उनको आता होगा, कुछ के लिए नहीं आता होगा, तो हम सीखना तो है ही है। मैंने कहा कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन क्या है, जिस साल बेचा गया। सबसे पहले तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लो। Sir cost of acquisition कितना था, 5 lakh. Sir cost of acquisition क्या था, 5 लाख। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, जिस साल सेल हुआ है उसका इंडेक्सेशन। तो मैंने बोला है 2022 में बेचा है, तो 2022, अब 22 की बात करें तो मैं इसका पूरा डेट दे देता हूं, 2021 और 22, 22 बोला जाए तो 2021-22। तो सर 2021-22 चेक करोगे तो 317, तो यहां रखना है 317 डिवाइडेड बाय परचेज जिस साल किया गया था वो इंडेक्सेशन। परचेज किया गया था 2010 में, तो 2010 में था 148, 148। तो ये जवाब आएगा मेरे पास कितना, 5 लाख डिवाइडेड बाय 148 इंटू में 317। Sir that is ten lakh seventy thousand nine forty five.
दस लाख सत्तर हजार नौ सौ पैंतालीस रुपए। इसका मतलब इस पांच लाख रुपए को हम आज की डेट पे लेके आ गए हैं। अब इससे इसका कंपैरिजन होगा, इसको बेचा 80 लाख में, माइनस अब करेंगे 80 lakh, that is capital gain 6929054, ये capital gain होगा। सिंपल सी बात समझिएगा सर, capital gain जो होता है ना, लॉन्ग टर्म हुआ तो हमें इंडेक्सेशन आना चाहिए। अब इंडेक्सेशन आने का मतलब सर क्या ये सब हम याद कर ले पूरा का पूरा? नहीं, क्वेश्चन पेपर में मिलेगा। अब आप बोलोगे सर नहीं आया तो, ऐसा आज तक ना हुआ है ना होगा, और इसका गिनने का कोई तरीका भी नहीं है, आपको हर जगह पे मिलेगा और यही रहता है, कोई बदलता नहीं है। जैसे ही अब इस साल आपका 331 है, 331 तो अभी तक आप में आया नहीं है, आप में अभी तक 317 चल रहा है शायद 21-22 का, ठीक है ना। अगले साल आएंगे बच्चे वो 331 वाले सवाल, जितने आगे बढ़ता जाएगा उसके हिसाब से आपका होता जाएगा। ये सर बनता कैसे, कौन बनाता है इसको? हर साल फाइनेंस मिनिस्टर एक रेट डिसाइड करता है, इस बार का इतना होगा, और वो फाइनेंस एक्ट के अंदर आता है, फिर income tax में आके इनकॉर्पोरेट हो जाता है। हर साल ये रेट क्या होता है, आता जाता है। दूसरा सवाल आता है कि सर 2002 एक में 100 है, क्या इससे पहले नहीं हुआ करता था क्या? इससे पहले कोई लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म की परिभाषा नहीं थी? था इससे पहले। पहले इससे पहले अगर देखा जाए तो 1981 और 82 का था, उससे पहले भी देखा जाए तो था। तो गवर्नमेंट की लिस्टें लंबी होने लग गई थी, तो लिस्टों को उसने क्या कर दिया, बहुत स्मॉल करते गए, बोला भैया अब 2001 से हम स्टार्ट करेंगे, इससे पहले भी होता था। तो कुछ सवाल जो आपके मन में होगा उसको मैंने क्लियर किया है। तो सर जब कभी भी लॉन्ग टर्म capital gain निकालना हो या लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स को बेचेंगे तो सेल वैल्यू तो ठीक है, ओके, लेकिन हमें जो खरीदा है, जिसको क्या नाम बोला हमने, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, उस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को हम क्या करने वाले हैं, कन्वर्ट। और कन्वर्ट करने के लिए किसकी मदद लेंगे, किसकी हेल्प लेंगे, इसको बोलते हैं इन्फ्लेशन इंडेक्सेशन, यानी इंडेक्सेशन की हेल्प लगे, लेंगे और इस हिसाब से निकाल लेंगे। सर एक और सवाल आता है, कई बार ऐसा होता है हम इंप्रूव कर देते हैं घर में। इंप्रूव का मतलब होता है सर हमने घर के अंदर क्या करा, कुछ एक्स्ट्रा कंस्ट्रक्शन वगैरह करवा लिया, एक फ्लोर और बना लिया, तो उसे बोला जाता है इंप्रूवमेंट। जैसे नया आपने बना लिया कि बोला एक फ्लोर और बना लिया मैंने अपने घर में, तो आप तो बोलोगे एक मंजिल और बना लिया, एक फ्लोर और बना लिया है, थोड़ा सा मैंने रिपेयर करवा लिया घर को। लेकिन income tax वाले उसको बोलते हैं भैया ये रिपेयर एक फ्लोर बनाना हमारे समझ में नहीं आता, इसको बोलिए आप इंप्रूवमेंट।
और कितना कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट लगा वो भी माइनस कर लीजिए आप। यानी अगर मैंने 50 लाख का बेचा था और अभी मैंने 10 लाख खर्च किए थे कुछ दिन पहले, तो टोटल माइनस कर लीजिए 10, और वो वाला जो आपका इंडेक्सेशन से आ रहा है टोटल माइनस कर लीजिए। तो इंप्रूवमेंट को हम बोलते हैं कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट, यानी कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट को मैं शॉर्टकट में बोलूँगा कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट, इसको शॉर्टकट में मैं बोलूँगा COI, क्योंकि ना स्पेस कई बार कम होता है, मैं पहले एब्रिविएशन बता दूँ ताकि दिक्कत ना हो। तो सबसे पहले बताइए इंडेक्सेशन क्लियर है, कैसे होगा? अभी बहुत सारे सवाल करेंगे, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। कैसे लगाना है पहले हमने बता दिया। सर शॉर्ट टर्म हुआ तो एक एग्जांपल ले लेते हैं शॉर्ट टर्म का। अगर ठीक है, ठीक है, अगर शॉर्ट टर्म हुआ तो शॉर्ट टर्म के केस में मान लो मैंने एक एक दो हजार बाईस में एक घर खरीदा, घर खरीदते ही मेरे घर वो सूट नहीं हुआ, मैंने पांच पचास लाख का खरीदा, मुझे मजा नहीं आ रहा था उस घर में, मैंने इकतीस तीन दो हजार बाईस को मैंने कैसे न कैसे करके बेच दिया। कितने का बेचा? इक्यावन का बेच दिया। क्या इसका भी इंडेक्सेशन होगा? जवाब है सर नहीं। क्यों नहीं होगा सर इसका इंडेक्सेशन? शॉर्ट टर्म है, शॉर्ट टर्म अलाउड नहीं है। तो सर capital gain 1 लाख रुपए, बस बात खत्म। यानी इधर कैपिटल एसेट्स हमारा लॉन्ग टर्म होगा तो लॉन्ग टर्म के अलग कैलकुलेशन बनती है और शॉर्ट टर्म के अलग। तो सर किस तरीके से निकाला जाए, ये मैंने कुछ चार्ट बना दिया है जिसके अंदर जिन बातों को ध्यान रखना है कैसे होगा। तो सर फटाफट से देखिए मैंने क्या लिखा है, mode of computation capital gain, capital gain को कैसे निकाला जाएगा, computation of short term capital gain, या तो शॉर्ट टर्म capital gain निकाला जाएगा या फिर निकाला जाएगा सर लॉन्ग टर्म की डेफिनेशन में तीन थे ना, 24 12 24 36, ठीक है ना। अगर लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म है तो भैया full value of consideration, consideration का मतलब होता है सर सेल वैल्यू, कितने का बिका है, नए नए वर्ड हैं आप सीखते जाओगे। एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर, अब घर बेचते हैं तो प्रॉपर्टी डीलर को हम ब्रोकरेज देते हैं तो वो भी हमारा ट्रांसफर सेल है। सपोज करो मैंने पा-, 50 लाख रुपए का घर बेचा, 1% कमीशन देना पड़ गया 50,000, तो मैं मानूँगा मेरा घर जो बिका है वो बिका है 49 लाख, यानी जितने मेरे पॉकेट के अंदर पैसे आएँगे दैट इज अ सेल। तो यहाँ पे हमने उसी को थोड़ा डिटेल में कर दिया कि भैया घर तो इतने का बिका, लेकिन मैंने प्रॉपर्टी डीलर को कमीशन इतने का दे दिया, तो उसको क्या कर दिया सर, माइनस कर दिया, बचा हुआ जो बचा उसे बोलेंगे नेट सेल कंसिडरेशन, इतना मेरे पॉकेट में आया। लेस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मतलब जितने का खरीदा था, लेस कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट जितने का हमने उसमें रिपेयर करवाया। इसके बाद आ जाएगा sir gross capital gain, gross short term capital gain. इसके बाद हम कुछ डिडक्शन देंगे जो बात कर रहे थे डेफिनेशन में, और ये आ जाएगा हमारा कैपिटल। तो ये किसकी कहानी थी?
लॉन्ग टर्म पे आ जाइए। लॉन्ग टर्म पे क्या कहता है सर? सेम है, full value of consideration, expense sir कोई फर्क ही नहीं है। अब यहां देखिए, यहां लिखा लेस क्या करें, इंडेक्स्ड। इंडेक्स का मतलब वही कन्वर्ट, इंडेक्स का मतलब क्या है, कन्वर्ट करके जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आएगा वो माइनस करिए, लेस करिए इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। अच्छा, इसका मतलब जो इंप्रूवमेंट होगा उसको भी कन्वर्ट करना है, बिल्कुल हाँ, उसको भी क्या करना पड़ेगा हमें, कन्वर्ट करना पड़ेगा। आ, आ गया ग्रॉस और 54 टू 54 जीवी, इफ एनी, कोई भी डिडक्शन देने के बाद ये आ जाता है हमारा लॉन्ग टर्म capital gain. तो शॉर्ट टर्म आ गया और लॉन्ग टर्म आ गया। कुछ बातें नोट में है और नोट में क्या बातें हैं, कुछ एसेट्स का इंडेक्सेशन नहीं हो सकता सर। ऐसे कौन से एसेट्स है जिनका इंडेक्सेशन नहीं करना, चाहे शॉर्ट टर्म हो चाहे लॉन्ग टर्म। पहला डेप्रिशिएबल एसेट्स, ऐसा एसेट्स जिसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगाया जाता है उसका इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है, चाहे short term. Plant, machinery, furniture, ये सभी पे डेप्रिसिएशन लगता है, तो ऐसे एसेट्स पे इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है। इसके बाद डिबेंचर और बॉन्ड, इस पे भी इंडेक्सेशन नहीं होगा सर, ये हमेशा इसका नेचर शॉर्ट टर्म ही माना जाएगा। यानी सर इसका इंडेक्सेशन नहीं करोगे तो लॉन्ग टर्म नहीं हो सकता, क्योंकि जिसका इंडेक्सेशन हुआ वो लॉन्ग टर्म और जिसका इंडेक्सेशन नहीं हुआ वो, इसका मतलब मैं बोल रहा हूं ये जो मैं लिस्ट कुछ नोट लिखे हैं इसका इंडेक्सेशन नहीं करना, मतलब सर इसका नेचर रहेगा हमेशा शॉर्ट टर्म, बिल्कुल हाँ, भले ही एसेट्स आपका 40 महीने के लिए हो, लेकिन इसका जो capital gain निकलेगा हमेशा क्या निकलेगा, शॉर्ट टर्म निकलेगा। और क्या है सर, लिस्टेड इक्विटी शेयर, इसका भी इंडेक्सेशन नहीं होगा, लेकिन इसे एक्सेप्शन कर लेते हैं सर, ये लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म हो सकता है, अलाउड है इंडेक्स, इंडेक्सेशन, हम देखेंगे। कहता है in case of cost of improvement, बाकी के जो हमारे ये लिखे हुए हैं ना सारे पॉइंट्स, इसको जब हम क्वेश्चन करेंगे पहले सवाल कर लेंगे, फिर सवाल पढ़ करने के बाद इसे पढ़ेंगे, सबको समझ में आ जाएगा। चलिए सर, अच्छा इंडेक्सेशन डाला था, मेरे को पता ही नहीं था, ये था इंडेक्सेशन। तो इंडेक्सेशन क्या करना, एक सवाल देखते हैं, सीधा क्वेश्चन करेंगे और फॉर्मेट मैं क्वेश्चन करता जाऊंगा, सारे के सारे आज क्वेश्चन करेंगे आपकी किताब के, गिरीश आहूजा बुक के किताब के आपके सारे क्वेश्चन करने वाले हैं। काफी बच्चे कह रहे थे सर बुक का आप यूज ही नहीं करवा रहे, पहले तो आपने बोला बुक लो, धीरे धीरे यूज होगा, एकदम से नहीं होगा। आ, कहना है सर एक बार क्लियर कर दो सही से कौन सा है लॉन्ग टर्म, अभी क्लियर करेंगे रमन। लॉन्ग टर्म कितने ईयर का होगा आपका, लॉन्ग टर्म कितने ईयर का होगा, शायद आपकी आज फर्स्ट क्लास है, एक बार पिछली क्लास जरूर देख लें, उसमें 24-36 महीने का अलग अलग था, वो आएगा। लैंड एंड बिल्डिंग भी डेप्रिशिएबल होती है सर, देखो लैंड एंड बिल्डिंग डेप्रिशिएबल है, लेकिन यहां पे लैंड एंड बिल्डिंग को इस कैटेगरी में नहीं रखा गया है डेप्रिशिए। अब कुछ बच्चे कह रहे हैं सर वैसे तो सारे fix assets capital asset depreciable है, लेकिन डेप्रिशिएबल एसेट्स में प्लांट एंड मशीनरी और फर्नीचर, मैंने कहा जो ये नोट है ना ये मैंने नोट अभी पढ़ दिया है, इसके लिए देखो मैंने प्रिपेयर कर रखा है, आप चिंता बिल्कुल भी मत करो। मैंने पूरा लिस्ट बनाया था, ये देखो यहाँ पे पूरा समझाने वाला हूँ कौन सा डिप्रीशिएबल एसेट्स है कौन सा नहीं है, सारी बातें कर लेंगे यहाँ पे। तो अभी बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए आप। चलिए एक छोटा सा सवाल तो करने दो, एक सवाल तो करें पहले, तभी तो हम क्लियर करेंगे। फॉर्मेट बना लेते हैं। और आज की क्लास बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेसिक बेसिक सारे कॉन्सेप्ट छोटे छोटे सवाल के थ्रू कर लेंगे। बाकी आपकी किताब में भी ये सवाल है और मैंने यहाँ पे लिख दिया है तो किताब में जरूरत है नहीं। चलिए सर, सवाल क्या कहता है? कहता है X purchase a price a piece of land एक चार एक उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर में खरीदा गया, चार एक, ठीक है। This land sold by him, इसको खरीदा कितने का गया और इसको बेच दिया गया एक चार दो हजार इक्कीस को। सर एक चार दो हजार इक्कीस में सत्रह लाख का। The market value of land, sir ये नई बातें आ गई जो मुझे आपको सिखाना है। एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर टू परसेंट। अब सर हमें आपने सिखाया, यहां लिखो full value of consideration, value of consideration. Sir full value of consideration के बाद आप यहां से माइनस कर दो सेलिंग एक्सपेंस, जिसको ट्रांसफर एक्सपेंस भी बोल देते हैं, तब जाके आपका यहां पे आएगा net sale consideration, net sale consideration. Sir इसके बाद माइनस कर दो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। सर पहले कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालते हैं, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में खरीदा कितने का था? पांच लाख। फॉर्मूला देखिए क्या लिखा था सर, फॉर्मूला कहां गया, ये रहा फॉर्मूला। फॉर्मूले, फॉर्मूले में क्या कहता है, जिस साल आपका ये फॉर्मूला क्या कहता है, जिस साल आपका ये सेल हुआ वो ले लो और जिस साल आपने खरीदा वो ले लो। तो चलिए सर, जिस साल सेल हुआ इनटू में करना है, तो जिस साल सेल हुआ उसको अगर इनटू में करें तो सेल हुआ हमारा दो हजार इक्कीस में, सेल दो हजार, देखते जाइएगा दो हजार इक्कीस। सर दो हजार इक्कीस की बात करें तो ये तीन सौ एक है, तो लीजिए सर यहां मैंने ले लिया तीन सौ एक डिवाइडेड बाय जिस साल खरीदा गया था। सर खरीदा कब गया था सवाल में? उन्नीस सौ अठहत्तर। तो सर यहां पे उन्नीस सौ अठहत्तर की लिस्ट ही नहीं है, तो क्या इसका मतलब जो 2001 और 2 से पहले प्रॉपर्टी बेचेंगे क्या उनको हक नहीं है कि इंडेक्सेशन करने का? गवर्नमेंट ने बोला ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। अगर किसी ने प्रॉपर्टी खरीदा हो 2001 और 2 से पहले, इस दिन का जो भी फेयर मार्केट वैल्यू होगा उसके ऊपर इंडेक्सेशन करना गवर्नमेंट ने कहा। यानी सर अगर in case of you purchase any land before 2001 and 2 then indexation will be done fair market value किस डेट का? 1 और 2 का जो भी वैल्यू होगा उसके ऊपर। पहले तो आपको क्या करना है, जैसे मान लो आपने प्लॉट, अभी मेरे वाले क्वेश्चन में भी देख लीजिए, ये प्लॉट जी 50,000 का खरीदा था, मैं कह दूँ ना ना तुम्हें इंडेक्सेशन नहीं मिलेगा, बोलेगा ऐसा कैसे? बोला कि भैया पहले आपके पास, हमारे पास तो लिस्ट ही नहीं है इंडेक्सेशन का, हमारे पास तो लिस्ट है 2001 और 2002 से, तो आप पहले पता करिए कि इसका कितना वैल्यू रहा होगा, कितना वैल्यू इसका रहा होगा, ये आपकी जिम्मेदारी है पता करना। और वैसे हम सवाल में तो किसी से पूछ नहीं सकते, तो हमें एग्जामिनर दे देगा 1/4/2001 का ये वैल्यू रहा है, जिसको बोलते हैं F M B fair market value, जिसको हम बोल देते हैं फेयर मार्केट वैल्यू या फिर मार्केट वैल्यू। तो हम क्या ले लेते हैं सर, मार्केट वैल्यू। इसका मतलब सर बहुत सीधी सी बात है, यहाँ पे ये वैल्यू कामयाब नहीं है, हमें यहाँ पे क्या लेना पड़ेगा, 5 लाख के बजाय फेयर मार्केट वैल्यू जो कि है 5,00,011। अब इनटू में, इनटू में सर कब बेचा है, बेचा 2021 में है और 9/21 में बेचा है सर, तो 9/21 की बात करें तो 21-22 आ गया, 317 ले लिया जाए इसमें, 317, 317 डिवाइडेड बाय सर डिवाइड, अगर आपने 2001 और 2002 का वैल्यू लिया है तो क्या इस साल का हमारे पास इंडेक्सेशन है या नहीं है? है सर। कितना है सर? स्टार्टिंग का हमेशा 100 ही रहेगा, तो इसको डिवाइड किससे करेंगे, 100 से। समझ रहे हो बात? सेल कंसिडरेशन तो सवाल ने कहा ही था कि हमने कितने का करा है सर, 17 लाख, सेलिंग एक्सपेंस 2%, तो इसका 2% निकालोगे तो 38,000, इसको माइनस करके कर लेंगे। पहले अब यहाँ तक देखिए, किसी के सवाल में कोई डाउट है तो बताइए। क्या आएगा? 38, अच्छा 34 आएगा, 34। तो सर 17 लाख का 2% माइनस करके 16,66,000। अब इसको देख लेते हैं, 511200, ये सोलह लाख बीस हजार पांच सौ। सर ये आ गया, इसको माइनस करेंगे, अब आ गया हमारा लॉन्ग टर्म capital gain. और एक वर्ड और बोलूं मैं, ज्यादा से ज्यादा लॉन्ग टर्म कैपिटल वर्ड के लिए एलटीसीजी स्टैंडर्ड वर्ड है, इस्तेमाल किया जाता है इसको एलटीसीजी। तो कितने आ गए? पैंतालीस हजार चार सौ छह या छियानवे, छियानवे। चलिए बताइए, पहला सवाल हमने कर लिया, थोड़ा सा टेस्टिंग एक हमने देख लिया कि क्या करना है। इस सवाल में हमें एक बात समझ में आया, इन केस ऑफ क्या आया नोट, मैं यहां नोट लिख देता हूं। सर क्या समझ में आया इसमें? In case of any assets purchase before एक चार दो हजार एक, then market value taken on the date एक चार दो हजार एक। कहने का मतलब है sir, in case of any assets purchase before एक चार दो हजार एक, then market value taken करना पड़ेगा एक चार दो हजार एक as a cost of acquisition. Simple से सवाल है, एक नोट हमने देख लिया, पीछे एक ही बार पढ़ लेंगे, जो चार्ट वगैरह में नोट है ना वो एक ही बार पढ़ लेंगे, बाकी मेरे को चार्ट में से करने मजा नहीं आता, मेरे को लिखने में ज्यादा मजा आता है कि साथ के साथ होता जाए। Clear sir?